हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Naveen Ailawadi, MD pulmonologist and chest TB specialist स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel lung fit body fit में। फ्रेंड्स, मैंने टीबी पे पहले भी कई सारे वीडियो बनाए हैं। कमेंट्स में मेरे पास लगातार क्वेरी आ रही थी कि आप गांठों वाली टीबी या lymph node टीबी पे भी एक वीडियो बनाइए। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि ये गांठों वाली टीबी या lymph node टीबी क्या होती है, क्यों होती है, इसके क्या symptoms होते हैं, इसके क्या कॉम्प्लिकेशंस होते हैं और इसका treatment और मैनेजमेंट क्या है। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो, lymph node टीबी या गांठों वाली टीबी। जो गांठों वाली टीबी होती है, lymph node टीबी होती है, ये एक एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस का टाइप है। पहली होती है पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस, दूसरी होती है एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस। पल्मोनरी होती है जो लंग्स की टीबी होती है, एक्स्ट्रा पल्मोनरी होती है जो लंग्स के बाहर होती है। तो ये एक एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी का सब टाइप है, गांठों वाली टीबी या lymph node टीबी। ये भी सेम उसी बैक्टीरिया से होती है जिससे हमारी पल्मोनरी या लंग्स वाली टीबी होती है। बैक्टीरिया का नाम होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, जो कि एक रोड शेप्ड बैक्टीरिया होता है, जो कि खांसने से, छींकने से या शरीर की इम्यूनिटी कम होने की वजह से एक पेशेंट से दूसरे पेशेंट में ट्रांसमिट हो जाता है। तो जब ये बॉडी में ट्रांसमिट होता है, जिनके बॉडी की इम्यूनिटी कम है या जो किसी ऐसे पेशेंट के एक्सपोजर में आए हैं जिनको ऑलरेडी टीबी है, तो वो बैक्टीरिया जब बॉडी के अंदर एंटर करते हैं तो वो तीन तरीके से lymph node के अंदर एंटर कर जाते हैं और lymph node का एनलार्जमेंट हो जाता है। पहला तरीका होता है कि पहले ये जो बैक्टीरिया है लंग्स के अंदर जाते हैं और एक घोन फोकस बनाते हैं। घोन फोकस या प्राइमरी कॉम्प्लेक्स बोलते हैं कि लंग के, राइट लंग के अपेक्स में ऊपर की तरफ एक जो गांठ होती है, lymph node होता है, वो इरोड करके लंग के अंदर एक तरीके का कॉम्प्लेक्स बना देता है। फिर अगर किसी के पेशेंट की अगर बॉडी की इम्यूनिटी ठीक है तो वो सप्रेस हो जाती है रिएक्शन वहाँ पे। जब कभी बॉडी की इम्यूनिटी वीक होती है तो वो बैक्टीरिया वहाँ से ट्रांसमिट होकर के किसी भी lymph node के अंदर जाकर के lymph node टीबी कर सकता है। दूसरा सब टाइप होता है कि अगर मान लो टीबी का बहुत हैवी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है तो वो डायरेक्टली lymph node के अंदर एंटर करके इन्फेक्शन कर सकता है और lymph node इनलार्जमेंट कर सकता है। तीसरा होता है हेमेटोजेनस स्प्रेड, यानी कि जो ब्लड के थ्रू बैक्टीरिया ट्रांसमिट हो जाता है और lymph node तक पहुंच जाते हैं और lymph node इनलार्जमेंट हो जाता है। तो इसके लक्षण क्या होते हैं? लक्षणों में जो मेन लक्षण है वो होता है कि lymph node बड़े हो जाते हैं, जो गांठें बड़ी हो जाती हैं, जैसे नेक पे होती हैं, एक्सिला में हैं, दोनों लंग्स के जो बीच की जगह होती है इसे मिडिस्टाइनम बोलते हैं, उसमें एनलार्जमेंट हो जाता है। और इंग्वाइनल जो जेनिटल एरिया के पास का जो एरिया होता है वहाँ पे कुछ गांठें बड़ी हो जाती हैं और स्वेलिंग हो जाती है। जो अदर लक्षण होते हैं जो टीबी में मिलते हैं, जैसे खांसी, बुखार, वजन का कम होना, जनरली ये कॉन्स्टिट्यूशनल symptoms इस तरीके के नहीं देखने को मिलते हैं गांठों वाली टीबी में, क्योंकि गांठों वाली टीबी एक यूनिक टीबी है जिसमें खाली गांठों का एनलार्जमेंट या गांठों का बढ़ना ही या बॉडी में स्वेलिंग होने का लक्षण सबसे पहले मिलता है, जो कि मेन टाइप है। इसके अलावा कुछ रेयर केसेस में पेशेंट को बुखार भी हो सकता है, वजन में गिरावट हो सकती है, हो सकता है उसको भूख ना लग रही हो या कमजोरी आ रही हो लगातार, ये सिम्टम भी मिल सकते हैं। आइए बात करते हैं कि ये कितने तरीके की होती है। देखो, जो पहला टाइप है वो होता है cervical lymph node TB. Cervical होता है ये गर्दन वाला एरिया। ये गर्दन वाले एरिया में अगर नोड्स का इनलार्जमेंट हो रहा है, कोई स्वेलिंग हो रही है, कोई गांठ बन रही है, जैसे ये हमारी क्लेविकल होती है, कॉलर बोन इसके ऊपर बनती हैं या मैंडिबल के नीचे बनती हैं। ये मैंडिबल के नीचे की जगह हैं जो ये कॉमन होती हैं। ये right side of mandible, left side और ये सबमेंटल रीजन, तीन रीजन ये हो गए सर्वाइकल के, और इधर हो गया सुप्राक्लेविकुलर। ये सर्वाइकल lymph node का इनलार्जमेंट देखने में मिलता है। जनरली बच्चों में जो लिम्फोमा के पेशेंट्स होते हैं या गांठों का कैंसर होता है, उसमें भी गांठों का इनलार्जमेंट देखने को मिलता है। इसलिए इस बीमारी को जो गांठों का कैंसर होता है उससे अलग करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दोनों के सिम्टम लगभग एक जैसे हैं। तो गांठों का इनलार्जमेंट हो गया। दूसरा, ये जो एक्जिला होती है, एक्जिला में lymph node का इनलार्जमेंट हो सकता है, या दोनों लंग्स के बीच में जो जगह होती है इसे मेडिस्टाइनम बोलते हैं, वहाँ गांठों का इनलार्जमेंट देखने को मिल सकता है। या पेट की टीबी हो तो पेट के अंदर गांठें मिल सकती हैं। पेट की टीबी हो तो फिर पेट में पानी भी मिल जाता है कभी-कभी, या जो हमारी इंटेस्टीन होती है उसमें भी कुछ इरोजन्स और कुछ यूनिक लीजन होते हैं वो देखने को मिलते हैं अगर पेट की टीबी है तो। इसके बाद जेनिटल एरिया में जो हमारा इंग्वाइनल रीजन होता है वहाँ पे गांठों का स्वेलिंग देखने को मिल सकता है। आइए फ्रेंड्स, अब जानते हैं कि इसको डायग्नोस कैसे करते हैं। जब गांठों का इनलार्जमेंट होता है, स्वेलिंग होती है, तो पेशेंट नोटिस करते हैं उसको कि ये गांठ मेरी बड़ी हो गई है। अब गांठ में घाव हो सकता है, गांठ में फिस्चुला भी बन सकता है, कोई पस पॉकेट भी बन सकता है। ये सब symptoms देखने को मिलते हैं तो पेशेंट डॉक्टर के पास जाते हैं। डॉक्टर उनका ईएसआर करवाते हैं, मॉन्टूक्स टेस्ट करवा सकते हैं। ईएसआर बढ़ा हुआ मिलता है, मॉन्टूक्स जनरली पॉजिटिव आता है, और मॉन्टूक्स बहुत अच्छा टेस्ट नहीं माना जाता है, ये मैंने अपने पहले वाले वीडियोस में भी बताया हुआ है। जो मेन टेस्ट होता है वो होता है FNAC, fine needle aspiration cytology, जिसमें हम गांठ का निडल से सैंपल लेकर के स्लाइड पे स्प्रेड करके उसको लैब में भेज देते हैं और लैब में माइक्रोस्कोप के जरिए देख करके ये आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि इसके अंदर कोई बैक्टीरिया मौजूद है कि नहीं है, या एक स्पेशल टाइप की रिएक्शन होती है टीबी पेशेंट में जिसको हम बोलते हैं ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन। इसमें क्या होता है कि जो सेल्स होती हैं वो राउंडेड फ्लावर लाइक पैटर्न में अरेंज हो जाती हैं, जो माइक्रोस्कोप में देखने पे तुरंत आइडेंटिफाई हम कर लेते हैं कि हाँ ये ग्रेनुलोमा है, और ये बहुत स्पेसिफिक होता है टीबी के लिए। इसके अलावा अगर पेट की टीबी है तो हम अल्ट्रासाउंड कर सकते हैं, या फिर हम पेट का सीटी स्कैन कर सकते हैं, या पेट में पानी है तो पानी निकाल करके जांचें कर सकते हैं। ये सब टेस्ट हम करते हैं इसको डायग्नोस करने के लिए।
कॉम्प्लिकेशंस मैंने इसके बता दिए हैं कि ये जो गांठ वाला टीबी होता है ये स्प्रेड हो सकता है बॉडी के किसी भी ऑर्गन में, ब्रेन में जा सकती है तो ब्रेन की टीबी हो सकती है, या लंग्स में जा सकता है, या फिर बॉडी के और भी किसी भी ऑर्गन में, स्किन में, एब्डोमेन में या जेनाइटल एरिया में जो फेलोपियन ट्यूब्स होती हैं, इन सब में स्प्रेड होकर के टीबी फैल सकती है। अनदर कॉम्प्लिकेशन होता है कि उसमें पस बन सकता है, जिसे हम एब्सेस बोलते हैं, टीबी एब्सेस इसका हम नाम देते हैं, या कोई घाव हो जाता है या पंचर हो जाता है जिसे हम फिस्चुला बोलते हैं। इस तरीके के कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिल सकते हैं। आइए बात करते हैं treatment की। इसके treatment में जो मेन दवाइयाँ होती हैं वही पांच मेन दवाइयाँ होती हैं जो हम पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस में देते हैं। पहली दवाई होती है रिफेम्पिसिन, दूसरी आइसोनियाजिड, तीसरी कॉम्बिटॉल, चौथी पायरेजिनामाइड और पांचवी दवाई हम किसी किसी पेशेंट में देते हैं, या तो हम लीवोफ्लॉक्सासिन देते हैं या हम स्ट्रेप्टोमाइसिन या अमीकासिन देते हैं। आजकल पेशेंट्स की अमीकासिन ज़्यादा यूज़ हो रही है एज़ कंपेयर टू स्ट्रेप्टोमाइसिन। तो पांच तरीके की दवाइयाँ पेशेंट की चलती हैं और जो treatment होता है वो थोड़ा लंबा होता है as compare to pulmonary TB. जैसे पल्मोनरी टीबी में छः महीने का treatment होता है तो इसमें कम से कम हम नौ महीने दवाइयाँ पेशेंट को देते हैं और depending on the patient to patient हम उसको दस महीने, ग्यारह महीने या बारह महीने भी दवाई दे सकते हैं। इसके बाद आते हैं जो पेशेंट का मेन क्वेश्चन होता है कि आ, ये मेरी टीबी तो का आपने treatment कर दिया लेकिन गांठें तो अभी भी रह गई। देखिए, गांठें रह जाने का मतलब ये नहीं है कि टीबी रह गई है उसके अंदर। मेनली जब तक बैक्टीरिया सारे ना मर जाएं तब तक हम टीबी इरेडिकेशन या एलिमिनेशन नहीं बोलते कि पेशेंट के अंदर टीबी अब ख़त्म हो चुकी है। अगर गांठ रह भी जाती है कोई तो वो इनएक्टिव होती है। देखो, गांठों का साइज़ करने के लिए डॉक्टर जो है टाइम टू टाइम पे स्टेरॉइड भी देते हैं, जो कि एक डॉक्टर का जजमेंट होता है कि पेशेंट को स्टेरॉइड देना है या नहीं देने हैं, टीबी का treatment नौ महीने देना है, बारह महीने देना है, पंद्रह महीने देना है, ये सब डॉक्टर का जजमेंट होता है और जो डॉक्टर टू डॉक्टर भी कुछ चीज़ें वेरी करती है। तो अगर थोड़ी बहुत गांठ रह भी जाती है तो हम ऐसा नहीं मानते कि टीबी रह गई है। इसके बारे में बेटर आपको आपके डॉक्टर ही बताएंगे। आइए अब लास्ट पॉइंट पे आ जाते हैं कि हम बच कैसे सकते हैं इससे, क्योंकि ये एक मुख्य क्वेश्चन होता है पेशेंट्स का कि बचाव कैसे करें। बचाव के लिए देखिए, ज़्यादा खाली पेट नहीं रहना है और जितना भी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके हेल्दी डाइट लेनी है, प्रोटीन लेना है, विटामिन मिनरल्स होने हैं, एक्सरसाइज करनी है, पानी टाइम पे लेना है और जो टीबी के बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन से जो पीड़ित मरीज़ हैं उनके कांटेक्ट में आपने कम से कम आना है और स्मोकिंग ड्रिंकिंग नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल लाइफ आपने नहीं बितानी है और अपना जो हेल्दी रूटीन है और जो डेली रूटीन है वो आपको हेल्दी रखना है। अगर आप इन चीज़ों को अपनाएंगे तो आप टीबी से बचे रहेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि इस तरीके की वीडियो हम आपके लिए आगे भी लाते रहेंगे। Thank you, धन्यवाद।
इसमें एक और ऐड करना था दिखाने के लिए, वो मैं कट कॉपी पेस्ट करूँगा दिखाने के लिए, अगर इससे रिलेटेड अगर कोई आना चाहे।
अगर टीबी से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम है और आप दिखाना चाहते हैं या आपके घर में या आपके कॉन्टैक्ट में कोई पेशेंट है तो नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करके आप फ़ोन कर सकते हैं, appointment ले सकते हैं। मैं यहाँ पे Adarsh nagar में मेरा क्लिनिक है, चेस्ट एंड टीबी सेंटर, यहाँ आप आ सकते हैं और मैं यहाँ पे मिलता हूँ। तो आप यहाँ पे appointment लेके कभी भी आकर के मेरे को यहाँ पे फ़िज़िकली भी दिखा सकते हैं। Thank you.